चने के भाव में लगातार तेजी बनी हुई है। एक अनुमान के तौर पर सीजन की शुरुआत के बाद अब तक 700 से 800 रुपये प्रति क्विंटल की तेजी आ चुकी है। चने के वर्तमान भाव समर्थन मूल्य से कहीं अधिक हैं। चने के भाव में तेजी आने का प्रमुख कारण उत्पादन में कमी को बताया जा रहा है। इंदौर के व्यापारियों के मुताबिक चने की कीमतों में एकतरफा तेजी की स्थिति बनी हुई है। दरअसल देसी चने का उत्पादन इस बार सड़सठ से अड़सठ लाख मीट्रिक टन के करीब रह गया है, जबकि हमारे खपत 115 से 120 लाख टन की है। पिछले पाँच वर्षों से देसी चने में किसानों और कारोबारियों को कोई विशेष लाभ नहीं मिला, जिसके चलते उन्होंने इसकी बोवनी में कम दिलचस्पी दिखाई। यही वजह है कि उत्पादन में कमी आई है और यही कीमतों में तूफानी तेजी आने का प्रमुख कारण बना है। चना का न्यूनतम समर्थन मूल्य इस बार पाँच हजार चार सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है, जो पिछले साल के समर्थन मूल्य पाँच हजार तीन सौ पैंतीस रुपये प्रति क्विंटल से एक सौ पाँच रुपये अधिक है। इसके मुकाबले चना का थोक mandi bhav सात हजार एक सौ पचास से सात हजार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल यानी लगभग पैंतीस प्रतिशत ऊपर चल रहा है। मंडियों में ना चना की आपूर्ति व उपलब्धता बढ़ रही है और न ही कीमतों में नरमी का कोई संकेत मिल रहा है। सरकारी अनुमान है कि कीमतों में नरमी नहीं आने की स्थिति में चना पर भंडारण सीमा लागू करने पर विचार किया जा सकता है। चने के उत्पादन को लेकर केंद्रीय कृषि मंत्रालय में रिपोर्ट जारी की है। कृषि मंत्रालय ने चना का घरेलू उत्पादन 2022 से 23 की तुलना में करीब एक लाख टन घटकर 2023 से 24 के वर्तमान सीजन में एक सौ इक्कीस दशमलव छह शून्य लाख टन रह जाने का अनुमान लगाया है। जानकारों का मानना है कि वास्तविक उत्पादन 100 लाख टन से भी कम हुआ है। मांग व आपूर्ति के बीच भारी अंतर रहने से चना का खुला बाजार भाव पहली बार बढ़ते हुए सात हजार रुपये प्रति क्विंटल की मनोवैज्ञानिक सीमा को पार कर गया है। इस वजह से सरकारी एजेंसियों को बफर स्टॉक के लिए चना खरीदने में परेशानी हो रही है। देसी चना की आपूर्ति व उपलब्धता बढ़ाने के लिए सरकार ने अक्टूबर तक इसके आयात को शुल्क मुक्त कर दिया है, लेकिन निर्यातक देशों और खासकर ऑस्ट्रेलिया व तंजानिया में सीमित स्टॉक को देखते हुए सरकार के इस निर्णय का ज्यादा सकारात्मक असर पड़ने की संभावना नहीं है। चना का आयात धीमी गति से और कम मात्रा में हो सकता है। इससे यह अनुमान लगाया जाने लगा है कि सरकार के प्रयासों के बावजूद चने के भाव पर ज्यादा असर नहीं पड़ेगा। जानकारों का कहना है कि ऊंचे भाव पर भले ही छोटी अवधि में चने की कीमतों में मंदी आ जाए, लेकिन लंबी अवधि में इसके भाव और बढ़ सकते हैं। इस महीने चना के भाव में तेजी देखने को मिली है। अप्रैल महीने की शुरुआत के दौरान चना का भाव 5800 से 5850 रुपये था, जो जो अप्रैल माह के अंत तक बढ़कर 6150 से 6200 रुपये क्विंटल हो गया है। नहीं, अब इसमें 1000 रुपये तक की बढ़ोतरी होते हुए भाव 7200 को टच कर गए हैं।
इस तरह इस महीने चना के भाव करीब पैंतीस फीसदी चढ़ चुके हैं। पिछले साल इन दिनों चना करीब पाँच हजार से पाँच हजार एक सौ रुपये क्विंटल बिक रहा था। जाहिर है कि पिछले साल की तुलना में चना के दाम चालीस फीसदी से भी ज्यादा हैं। बाजार जानकारों के अनुसार चना के कमजोर उत्पादन को देखते हुए स्टॉकिस्टों व दाल मिलर्स की मांग मजबूत बनी हुई है, इसलिए चने में तेजी आई है। जानकारों के अनुसार लंबी अवधि में चना के भाव और बढ़ सकते हैं। देसी चने की आई हुई फसल अनुकूल नहीं है एवं पाइपलाइन में माल भी नहीं है, जिस कारण दाल मिलों को देसी चना नहीं मिल पा रहा है। दूसरी ओर उत्पादन में कमी को देखते हुए चौतरफा स्टॉकिस्ट लिवाली करने लगे हैं, जिस कारण इसके भाव में लगातार तेजी बनी हुई है। व्यापार जानकारों के मुताबिक चने में इस वर्ष आवक का प्रेशर कमजोर रहा। चने के भाव में यहीं से तेजी का रुख बना, जिसके निरंतर आगे भी जारी रहने की संभावना है। बताया जा रहा है कि जून महीने में भी चने के यही भाव बने रहेंगे। चने के भाव बढ़ने से अभी बिक्री में वृद्धि होने की संभावना है। मुनाफा वसूली के कारण भले ही कुछ समय के लिए भाव में उतार चढ़ाव हो जाए, किंतु आखिरकार चने के भाव में फिर तेजी आने की संभावना है। चने के भाव में ज्यादा गिरावट नहीं आएगी। इसकी प्रमुख वजह यह है कि लगभग सभी राज्यों में चने की आवक में गिरावट दर्ज हो रही हुई है। परिणाम स्वरूप चने के भाव में तेजी के चलते अन्य दाल महंगी हो गई है। Bureau report, Market Times TV.